Hello friends, welcome to A24knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Indian Railways Integral Coach Factory की न्यू रिक्रूटमेंट Notification के फॉर्म फिलअप के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो वेरियस पोस्ट के लिए आपसे वैकेंसी इनवाइट की गई है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे वैकेंसी है। दूसरी बात, यहाँ पर जो डिटेल ऑफ पोस्ट है उसमें आप यहाँ देख सकते हैं जो कॉन्ट्रैक्ट मेडिकल प्रैक्टिशनर्स हैं GDMO की वैकेंसी आपकी रहेगी, Nursing Superintendent की वैकेंसी है और साथ में House Keeping Assistant की वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहेगी। ओवरऑल 62 पोस्ट आपकी यहाँ रहेंगी। यहाँ पर फ्रेंड्स एमबीबीएस से रिलेटेड आपकी वैकेंसीज हैं। नर्स एंड मिडवाइफरी में अगर आपके पास 3 साल का जो जनरल नर्सिंग एंड मिडवाइफरी का कोर्स होता है अगर आपने वो किया हुआ है तो फ्रेंड्स तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं, या अगर आप टेंथ पास आउट हैं तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा जो भी इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं वो आप चेक करेंगे वीडियो डिस्क्रिप्शन में जॉब रास्ता डॉट कॉम के लिंक पर, वहाँ पर आपको इससे रिलेटेड जो भी आपको जानकारी चाहिए वो आपको मिल जाएगी। अब बात करते हैं इसके Online Form fillup के बारे में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो इसका ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पर आपको इसके अप्लाई Online का लिंक मिल जाएगा, या फिर आप जॉब रास्ता डॉट कॉम पर भी जाकर इसकी डिटेल को चेक कर सकते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ सेलेक्ट करना है किस पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हैं, उस पोस्ट को आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे। इसके अलावा यहाँ पर आपका जो मंथली आपकी जो भी सैलरी या भत्ता आपको मिलने वाला है वो आपको डिटेल दी गई है, आपका एज क्राइटेरिया, आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन दिया गया है और यहाँ पर जो एज रिलैक्सेशन मिलने वाला है उसकी जानकारी आपको दी गई है। अब यहाँ पर अगर आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं या अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है प्रोसीड टू नेक्स्ट पेज का। आप इस सेक्शन पर क्लिक करेंगे और इसके बाद आप यहाँ से इसको ओके करेंगे। ओके करने के बाद यहाँ पर ये 5 स्टेप आपको दिए गए हैं। तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर सबसे पहले नीचे आना है। नीचे आने के बाद जो ये पहला स्टेप है जिसमें आपको ये डिक्लेरेशन करना है और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको क्लिक करना है click here to fill new application form पर। तो आप इस सेक्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपका फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये फॉर्म है ये आपका यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको देना है आपका फुल नेम। तो आपका जो भी फुल नेम है वो फ्रेंड्स आप यहाँ पर फिल करेंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपका जो भी नाम है वो आपके टेंथ एसएलसी या मैट्रिक की जो सर्टिफिकेट है उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद आपका फादर या हस्बैंड नेम जो भी आप यहाँ फिल करना चाहें वो आप यहाँ कर सकते हैं। आपकी नेशनलिटी आपको यहाँ सेलेक्ट करनी होगी। आपका रिलीजन क्या है वो आपको यहाँ पर देना होगा, तो आपका जो भी रिलीजन है वो आप यहाँ पर फिल कर देंगे। इसके बाद आपका जो जेंडर है मेल फीमेल या ट्रांसजेंडर वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका डीओबी आपको यहाँ सेलेक्ट करना है, तो आपको डेट मंथ एंड ईयर आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं अभी यहाँ पर रैंडमली सेलेक्ट कर रहा हूँ इसको। आपकी जो भी एज क्राइटेरिया है वो आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे और जो ये एज है वो 1/7/2020 को काउंट होगी, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर इसके अलावा जो मैरिटल स्टेटस है वो भी आपको बताना होगा। अगर आप मैरिड कैंडिडेट है मैरिड पर सेलेक्ट कीजिए, अनमैरिड है अनमैरिड कीजिए। इसके बाद कम्युनिटी की बात कर लेते हैं, तो यहाँ पर जनरल, ओबीसी, एससी या एसटी, तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आप जो भी कैटेगरी में आते हैं वो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर बात करें एससी या एसटी की तो फ्रेंड्स फ्री ट्रेवल पासेस जो हैं आपको यहाँ पर प्रोवाइड नहीं किए जाएंगे। तो यहाँ पर आप चाहें तो एससी एसटी दे सकते हैं, बस यहाँ पर आपको जो फ्री ट्रेवल का अलाउंस है वो आपको नहीं मिलेगा। अब यहाँ पर आपको देना है आपका सर्टिफिकेट नंबर, तो आपका जो सेंटर कास्ट सर्टिफिकेट है उसका certificate number, date of issue, place of issue और इशू बाय। जैसे मान लीजिए आपका ये इशू हुआ है अलवर से तो आप अलवर दे देंगे, आपका जो भी जिला या तहसील जहाँ से भी ये इशू हुआ है और किसने इशू किया है, तहसीलदार ने, जिला मजिस्ट्रेट ने, वो आप जानकारी दे सकते हैं। और यहाँ पर आपका सर्टिफिकेट नंबर दे सकते हैं। सेम आपको ये ओबीसी में भी देना है, जनरल कैंडिडेट के लिए यहाँ पर ये एप्लीकेबल नहीं रहेगा। इसके बाद यहाँ पर है मोबाइल नंबर, तो आपका टेन डिजिट का मोबाइल नंबर आप यहाँ फिल करेंगे। और ये ध्यान रखिएगा आपको एक वन टाइम पासवर्ड भी सेंड किया जाएगा, इसलिए बिल्कुल सही सही वो आपको फिल करना होगा। इसके बाद है मेल एड्रेस, तो आपको यहाँ पर वैलिड मेल आईडी यहाँ पर जो है आपको देनी होगी। और ये ध्यान रखिएगा अगर एप्लीकेशन जो है सबमिट करने के बाद एक एक्नॉलेजमेंट जो है आपकी मेल आईडी पर सेंड किया जाएगा, तो ये दोनों ही कंडीशन में आपका जो मोबाइल नंबर है, आपकी जो मेल आईडी है वो बिल्कुल सही सही और एक्टिव होनी चाहिए। तो दोनों ही कंडीशन आप यहाँ पर सही सही फिल कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो नेक्स्ट ऑप्शन रहेगा वो आपके यहाँ पर पर्सनल मार्क्स का है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आपके आइडेंटिफिकेशन बॉडी पर कहीं पर भी किसी जलने का, कटने का, मोल का कोई भी निशान है वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। अब यहाँ पर मान लीजिए आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पर नो मार्क कर सकते हैं, और यदि है और आप नहीं भी देना चाहते हैं तो भी आप यहाँ पर नो मार्क कर सकते हैं। इस कंडीशन के बाद आपको यहाँ पर जो डिटेल्स हैं जिसमें आपका पूरा नाम हो गया, फादर नेम हो गया, जो भी जानकारी आपने यहाँ फिल की है वो आप एक बार चेक कर लें। चेक करने के बाद आप यहाँ से इसको प्रोसीड कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका जो सेकंड सेक्शन है जो कि है एड्रेस सेक्शन, ये आपका ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको मिलेगा एंटर एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन। तो आपका जो भी पूरा एड्रेस है, जो भी आप लिखते हैं अपने एड्रेस में, वो आप यहाँ इस सेक्शन में लिख सकते हैं। इसके बाद स्टेट का यहाँ पर ऑप्शन है, तो आपका जो भी स्टेट है वो आप यहाँ देख सकते हैं। आपको स्टेट यहाँ दिए गए हैं तो आपको लिस्ट मिल जाती है सभी स्टेट की। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट नोट है जो कि आपको यहाँ पर ध्यान रखना होगा, तो इसके लिए हम चलते हैं इसके दोबारा से ऑफिशियल नोटिफिकेशन सेक्शन पर। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको बताया गया है कि जो जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो इंटरव्यू पर बेसिस पे होगा और यहाँ पर आपके मोबाइल या टेलीफोन पर होगा। अब यहाँ पर प्रेफरेंस किस किस को मिलेगी, तो फर्स्ट प्रेफरेंस सबसे पहले दी जाएगी जो कि रेजिडेंट है ग्रेटर चेन्नई के, और या फिर रेजिडेंट है उनका कांचीपुरम में या फिर त्रिवेंद्रम डिस्ट्रिक्ट में या फिर तमिलनाडु के जो आसपास के जो जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं या फिर जो राज्य हैं उनमें आपको मिलेगा। साउथर्न जो जो रिलीजन्स हैं उनमें आपको यहाँ पर मिलेगा, जो साउथर्न स्टेट्स हैं उसमें आपको जो है प्रेफरेंस मिलेगी। इसके बाद अगर आप अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं तो उनके बाद उसमें प्रेफरेंस आपको मिलने वाली है।
तो आप यहाँ पर इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। सबसे पहले प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग ही आपको यहाँ पर जो है सिलेक्शन क्राइटेरिया में रखा जाएगा। तो आप यहाँ पर तमिलनाडु के हैं, अच्छी बात है। आंध्र प्रदेश, कर्नाटका का है तो आपको सेकंड प्रेफरेंस मिल जाएगी, और यदि नहीं है तो आप यहाँ पर कोई भी अदर स्टेट चूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं अभी अभी अदर स्टेट से फिल कर रहा हूँ तो हम अदर स्टेट को चूज़ करते हैं। उसके बाद हमारा डिस्ट्रिक्ट, इसके बाद आपका पिन कोड, और ये फिल करने के बाद नीचे है आपका यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर, मतलब यू I D Aadhaar number. तो आपका ट्वेल्व डिजिट का आधार नंबर आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। चार इसमें, चार इसमें, चार इसमें, मतलब आपको यहाँ पर एक दो तीन चार नंबर आप यहाँ फिल करेंगे, उसके बाद एक दो तीन चार फिर यहाँ फिल करेंगे। तो आपका जो यू I D number है, आधार नंबर है, वो आपको यहाँ पर फिल करना होगा। ये फिल करने के बाद आप यहाँ से इसको प्रोसीड कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो नेक्स्ट ऑप्शन है ये है आपके एजुकेशन डिटेल का। तो यहाँ पर देखिए जो भी आप पोस्ट सेलेक्ट करते हैं उससे रिलेटेड ही आपको यहाँ एजुकेशन डिटेल फिल करनी होगी। अब जैसे यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन है जिसमें आपसे टेंथ स्टैंडर्ड मांगा गया है, आपने पास आउट किया हुआ है, आप यहाँ यस कर सकते हैं। जो भी आपसे एजुकेशन क्वालिफिकेशन में डिटेल मांगी है वो आपको फिल करना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको सर्टिफिकेट नंबर देना है जो कि आपके मार्कशीट पर लिखा होगा, या फिर सर्टिफिकेट अगर अलग से इशू हुआ है उस पर लिखा होगा। आपके बोर्ड का नाम आपको यहाँ लिखना है तो वो आप पूरा नाम लिख देंगे। आपके यहाँ पर स्कूल का नाम आपको लिखना है तो आपका जो भी स्कूल का नाम है वो आप इस सेक्शन में फिल करेंगे। आपका सिटी या विलेज, मतलब ये स्कूल कहाँ से है, आपने कहाँ से इसको पास किया है। उसके अलावा आपकी जो परसेंटेज है वो कितनी है वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। आपका ईयर ऑफ पासिंग कितना है वो आपको यहाँ पर देना होगा। तो ये डिटेल आपकी टेंथ की हो गई, ये आपको फिल करना है। इसके अलावा अगर आपने वर्किंग की है हॉस्पिटल में तो आप यस कर सकते हैं, नहीं किया है आप नो कर सकते हैं। पर ये आप यहाँ पर यस करते हैं तो ईयर ऑफ सर्विस आपको बतानी होगी कि आपने कितना वर्क हॉस्पिटल में किया है, और नेम ऑफ the hospital आपको बताना है। इससे होगा क्या, आपको जो प्रेफरेंस है वो एक्स्ट्रा मिल जाती है, मतलब आपके जो सिलेक्शन है उसका होने के चांसेज आपके इसमें ज़्यादा हो जाते हैं। तो अपने अकॉर्डिंग जो भी आप ऑप्शन यहाँ सेलेक्ट करना चाहें वो कर सकते हैं, और इसके बाद यहाँ से प्रोसीड कर सकते हैं प्रीव्यू देखने के लिए आपके एप्लीकेशन फॉर्म का। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जब आप डिटेल को चेक करेंगे, आपका जो भी प्रीव्यू सेक्शन है वो आप यहाँ चेक करेंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स आपसे कहा गया है कि जो आपको बटन है करेक्ट या मॉडिफाइड डिटेल्स का वो आपको मिल जाता है। अगर आप कोई भी चेंजेस करना चाहते हैं वो आप कर पाएंगे। और इसके बाद एक वन टाइम पासवर्ड आपके पास जाएगा और एक बार आप वन टाइम पासवर्ड को यहाँ पर डाल देंगे, उसको वेरीफाई कर देंगे, उसके बाद फिर आप कोई भी करेक्शन या मॉडिफाई नहीं कर पाएंगे। इसलिए इन डिटेल को आपको आराम से चेक करना है जो कि प्रीव्यू सेक्शन में आपको दिया गया है। इसके बाद फ्रेंड्स आप नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद आपको यहाँ से ये डिक्लेयर करना है। डिक्लेयर करने के बाद जो ये कैप्चा कोड दिया गया है ये कैप्चा कोड आपको फिल करना होगा। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको एक ऑप्शन मिलता है करेक्ट या मॉडिफाइड डिटेल्स का। तो दोबारा से मैं आपसे कह रहा हूँ, अगर आप उसको सही करना चाहते हैं तो करेक्ट यहाँ से कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर वन टाइम पासवर्ड के लिए जा सकते हैं और एक बार वन टाइम पासवर्ड डालने के बाद आप इसमें कोई भी एडिट नहीं कर पाएंगे। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका जो वन टाइम पासवर्ड सेक्शन है ये आपका ओपन हो जाएगा और इसके बाद आपको यहाँ पर जो वन टाइम पासवर्ड है वो आपको एंटर करना होगा। वन टाइम पासवर्ड एंटर करने के बाद जैसे ही आप वन टाइम पासवर्ड को यहाँ पर वेरीफाई करेंगे उसके बाद आप इसका जो फाइनल प्रिंट आउट है वो निकाल कर अपने पास रख पाएंगे। अब यहाँ पर हो सकता है आपके पास ये हैंड टू हैंड नहीं आए तो यहाँ पर आपको चार से पाँच मिनट कम से कम वेट करना हो सकता है। उसके बाद आपका जो मोबाइल नंबर है उस पर आपको वन टाइम पासवर्ड आ जाएगा। तो जल्दबाजी ना करें, थोड़ा वेट करें और जैसे ही वो वन टाइम पासवर्ड आए उसके बाद आप यहाँ पर इसको सबमिट कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स वन टाइम पासवर्ड आपका वेरीफाई होने के बाद आपको जो ट्रांजैक्शन आईडी है वो आपको मिल जाएगी और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा click here to print your acknowledgement का। तो आप यहाँ पर इसको क्लिक कर सकते हैं और उसके बाद फ्रेंड्स आपका जो भी यहाँ पर फाइनल फॉर्म है वो आप निकाल कर अपने पास रख सकते हैं। और इसके साथ साथ जो आपके पास जो मेल आईडी है उसको आप लगातार टच में बने रहिए। आपके मोबाइल नंबर पे भी आपका कोई एसएमएस या मेल आता है तो उसको भी आप चेक करते रहिए, क्योंकि आगे की जो भी फर्दर प्रॉब्लम्स या डिटेल्स होंगी वो आपको सभी आपकी मेल आईडी पर ही बताई जाएंगी। तो फ्रेंड्स इस वीडियो हमने बात की इंडियन रेलवेज़ के Integral Coach Factory के Online Form fillup के बारे में। यदि फ्रेंड्स आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए और बाकी की जानकारी के लिए आप जा सकते हैं वीडियो डिस्क्रिप्शन में जॉब रास्ता डॉट कॉम के लिंक पर, वहां पर आपको इससे रिलेटेड जानकारी मिल जाएंगी। तो फ्रेंड्स ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए A24knowledge and last thanks for watching.